चर्ज का रेट और पेट्रोल का रेट एक जितना हो गया आपकी मर्जी आप भूम लें या आप जूम लें जार यह को बात है इस वक्त इम्रान खान के अर्पियर लोगों पर नजर डाले और बताएं अगर आपको वीडियो को मीन हिस्सा देखना है तो इतना वीडियो की बड़ा सपोर्टर था इम्रान खान का और अब देखो अब इसका पूरा इसने 180 डिग्री का टर्ण लिया है तो चलिए दूस्तों पहले पूरा वीडियो देखते हैं फिर वीडियो का इंतिम भाग में करते हैं पर वजीरों की फील्ड प्लेसिंग बदली गई एक उठा कि सिस्टम ठीक नहीं है तो टूपर का बन्दा ठीक है पहले दो बात होती थी चिस्टम या करे अब बात भूधी है नहीं सिस्टम ही ठीक नहीं तो बन्दा क्या करें या पालन माने निजाम ही ठीक नहीं है प्रेजिशनचल फ dong BECा अ लाना चाहिए, सदार्ती निजाम लाना चाहिए, सिस्टम बदलने की जरूरत है, कोई है जो इन से पूछे कभी पहले जो तुमने कुछ बदला उसका रिजल्ट किया आया, किसी डॉक्टर से बाइपास करवाने की रिजामन्दी उस वक्त दी जाती है, जब वो पहले कही काम इमरान खान साब, क्या चाइना, जपैन, बरतानिया, अमरीकाओ, जर्मनी, सब एक जिसे निजाम से चल रहे हैं, नहीं, किसी का सदार्ती है, किसी का पालमानी है, किसी का आमराना है, लेकिन तरक्की सब कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने अपने मौशरे और मुल्की जड़े खोकली करने वालों का खात्मा किया, वो कन्फ्यूज नहीं है, क्योंने क्या कर रहे हैं, उनको पता है को उनकी मनसिल क्या है, और उनकी अबलिटी भी है, उनमें कपैसिटी भी है, क्या सदार्ती निजाम के आने से मुल्क में इनसाफ का दोर दोरा हो जाएगा, अदालते 24 20 घंटे काम करना शुरू होँजेंगी, मलक की फसलें पेदबार दोर दोगनी करना शुरू कर देंगी, एक करोड़ घर खुद पर खुद तामीर हो जाएगा, बुल्क निजाम के बदलते ही 22 करोडבां के जहन बदल जाएगे, एक करोड नोक्रिया, सडकों पे पड़ी हों नेक और पारसा मशीने काम करना शूरू हो जाएगी मुलक खसारे से निकल जाएगा क्या सिदार्टी नजाम आयमेफ से जान शुरुआ देगा भूक मिट जाएगी एनरजी क्राइसिस खत्म हो जाएगा यूनिट पांक पैसे का हो जाएगा होगा क्या निया जो इस रिजाम में नहीं हो सकता पहले पर ये बताओ और रिजाम के बदलने से हो जाएगा हमें रिजाम से जजाए इस रिजाम को बुसीदा करने वालों को बदलने हैं उन लोगों को बदलने हैं जो इस قوم की जान चोड़ने का नाम ही नहीं नहीं ले रहे हैं इनकी नसलें दर नसलें इस قوم को गुलाम इबने गुलाम इबने गुलाम बनाए हुए है और अब कोई नया भी आ जाजाए तो नहीं के नक्षे कदम पर चलते हुए ऐसा ही ही हो जाता है हमें नए तज्रबात से ज़ादा इस चीज़ पर सोचने की ज़ूज़ है कि जो आवे का आवा बिगड़ा वाना इसको ठीक कैसे किया जाए निजाम बदलने से पहले अपनी नियतें बदले और आप लोगं की तो नियतें खराब है जान बूज कर अवाम को दोका दिये जा रहे है इस वक मुल्क की मैशत, इंतजामिया, हकूमत, इंसाफ, तालीम, सहत, समयत किसी भी शोबे बे नज़र डाले किसी भी अच्छी खबर की बज़ारी डिप्रेशन हो जाती है लेकिन इस मुल्क में कोई अच्छी खबर हो ना हो अच्छी खबरे देने वालों की एक लंबी लाइन लगी भी है मैं आप से ये कहूना कि पाकिसन के मेशे 2022 में अमरीका, जर्मनिय और बरतानियस ज़्यादा तरकी करेगी तो आप सेकंड के सोचेंगे कि यार ये पागल होगिया ये क्या बातें कर रहा है कई इसने वो अलियमीन गंड़ापूर वाला शहत तो नहीं पी लिया ये इसका दमाग तो नहीं गूम गया अगर आप ये ना भी सोचे तो यकीना इस बात तो आप यकीन नहीं करेंगे ना और ये बात कहने वाले की अकल पर शक होगा लेकिन अलहम्दलिल्ला, अलहम्दलिल्ला है रबलावीन हमारे मलक और इस पर हकूमत करने वाले लोगों के मुशीर इतने ज़दा सच बोलने वाले हैं कि वो सच बोलने से बाजी नहीं आते हैं चाहिए इसके लिए इनकी अपनी अकल पे शक क्यों नहीं हो हमारे मुलक में एक इंपोर्टेड बुशीर है मौसूफ पहले तो आपोजिशन की औरतों के जोड़ों तो फिर तफसेरे करते हैं अब फर्माते हैं कोई है तुक की बात ये को समझ आईए आपको ये बात कि 2018 में उक्मरान कहते थे 2019 में सब ठीक हो जाएगा 1920 का लॉली पॉप दिया फिर चर्चा भी किया कि मेश्चत तो सही सिम्त गामजन होगी है स्टेट बेंक अलग बात है कि गर्फी होगया FBI का चेर्मन हम सही काम नहीं कर रहा है और हमें डिलिवर नहीं हो रहा है लेकिन मेश्चत सही जाने बात और 2021 में अवाम की कमर तोड़ने के बात कियते है 22 में सबको टीक हो जाएगा 22 में टीक ना हुआ तो निया निजाम ले आएंगे और निजाम सबको टीक कर देगा अरे अवाम को जहनी अयाशी के नशेबे लगा कर तहरीक अनसाफ ने जो सियासी फाइदे उठाई वो समझते हैं कि शायद आगे भी इसी तरह फाइदे उठाते रहेंगे लोगों को पागल और कमकल समझ के इनके मस्तक्बिल से खेलते रहेंगे अगर कोई किसी रिक्षे के पीछे एफ सिक्स्टीन लिख दे तो क्या वो एफ सिक्स्टीन बन जाता है वो उड़ता है रहेगा वो मिजाइल मारना शुरू हो जाएगा नहीं भाई वो रिक्षा ही रहेगा और दूसी चीज़ वो कौन साइन का कारनम है जिसकी बन्याद में इनकी किसी एक बात किसी एक दावे किसी एक वादे पर यकीन किया जा सके कुई एक चीज़ जो और ने पहले से जबाव ना की हो बर्बाद ना की हो नए पाकिसान के तर्जमान में पुरानों से भी बता रहे ऐसा लगता है मुल्की मीडिया पर नहीं बलके मौले की बत्तमीज ओरतें थड़े पे बैठें एक दूसे के कपड़े उतार रही है I.M.F. से कर्जा लेने की मेज़ाए खुदकुशी करनी थी लेकिन उसकी खुलामी के तमाम रेकॉर्ड्स तोड़ दी हमने सैंक्रों होनर्मन लोगों की टीम इलेक्शन से पहले तयार थी कोई एक वजारत की कारकरज़ी उठा के देख ले पता चल जाएगा कौन सा अनमौल हीरा उसको चला रहा थाना कल्चर बदलना था आठाट आईजी बदल के पुलीस काई बेड़ागर कर दिया जागीरदारों वडेरों सनतकारों इन सबसे जान चुड़वा के नजरियाती सियासत का फरोग देना था लेकिन आज नजरियाती साथी उनके अपने दर बदर ठोकरे काते नजर आ रहे और परानी हकुम्तों के चम्चे, कर्चे और वेस्ट मेटीरियल आज वजीर और बशीर बनके बढ़े सहत का नजराम ऐसा होगा कि लोग पैदल चलकर आते हैं और एम्बलन्स में वापस ले जाते हैं लाश ही जाती है ना तालीम का ऐसा बेड़ा गर के तालीम माफिया को चार चांद लग गए नवे दिन में मुल्क की तकदीर बदलने थी, नौसो दिन बरबाद हो गए करॉप्शन समयत तमाम बुराईयों को जड़ से उकाड़ कर पैंकता था मुल्क माफिया के हातों में चला गया हमें बताया गया उपर का बंदा साफ होगा, नीचे दूद की नेरे बहेंगी अपर देखा गया कैसा बुसीदा निजाम के बुसीदा खिलाड़ी उसी काफले का हिस्सा बन गए बेरुनी कर्से खतम करने थे, हमने डबल कर दिया इतसाब करना था, कौम की इतसाब की खायश ही खतम हो गई है लूटी भी दॉलर वी दॉलर वापस दानी थी, उल्टा ब्रॉटशीर को 28 मिलियन डॉलर के जुर्माने देने पड़ गए डॉलर को रुपए के मकाबले में टकेट होगरी करना था, डॉलर ने रुपए को टकेट होगरी करती है अमरीका को लगाम डाल देते, अमरीका ने हमें ऐसी लगाम डाली कि हम बाइडन का एक साल से इंतजार करें, फोन की घंटी बच्टी नहीं साइकल पे प्राइम निस्टर ने वजीर आजम हाउस आना था लेकिन हेलिकॉप्टर चुन लिया गया गवरनर हाउस की दिवारें करानी थी वजीर आजम हाउस को यह रुवस्य में बदलना था उसका नाम लेते वे भी आप हुक्मरान कतरा थे पूरी कौम को जैनी आयाशी के ऐसे तस्वराती ख्याल में उपसाया गया कि वो आज तक उसी नशे में जूमती फिर रही है अब कहते हैं चर्स का रेट और पेटरोल का रेट एक जितना हो गया आपकी मर्जी आप भूम लें या जूम लें ठार ये को बात है इस वक्त इमरान खान के रहते हैं लोगों पे नज़र डाले अब बताएं कोई भी एक तज्जरबा कार सियासी मतब्ब्र या मामला फहम वाला बंदा साथ खड़ा है उनके जो थे उनमें से आदे जादा चोड़के चले गए और जो रह गए हैं वो जाने के तयारी में है और जो सबसे चाहीते हैं वो मलत तो क्या इमरान खान की भी नहीं सुन रहे हैं और स्रह अपने फवायद के लिए पार्टी की जड़े काट रहे हैं एक दूसरे से लड़वा रहे हैं और इमरान को तनहा करके खुद इमरान खान की जगा लेने की मनसूबा बंदी करें तीन लोग ऐसे है इस वक्त पाकिसार तरीक अंसाफ में तीन लोग ऐसे जो मसलसल इस्टेविश्मेंट की मिनत समाज़त करें कि इमरान को अगर अटाना है तो हमें उनसे रिप्लेंस कर लो और ये बाते सब के सामने हैं मैं कोई नई बात नहीं कर रहा है बारहल लुबे लुबा भी है कि जो एक नजाम नी चला सकते उससे कैसे उमीद की जा सकती किसी और नजाम को चलाने की काबलियत रखता है और जिस चीज़ का मेंडेट दिया गया था उसी तक मेदूद रहे कौम के साथ मजीद मजाग की बिलकल गुझाईश नहीं है यह तो मेरे तास्वाथ थे आप मुझे अपना जोगाएँ जोस्तों यह वीडियो यहाँ पर होता है खात्म यह प्रो इमरान था और काफी बड़ा सपूर्टर था लेकिन अब मैं देख रहा हूँ पाकिस्तानी मीडिया में धीरे धीरे इमरान खान के खिलाब पाकिस्तानी एंकर बोलने लगे है और कुछ एंकर्स बड़े बड़े एंकर्स नजम सेटी जैसे लोगों नो तो यह तक बात कर दी है कि इमरान खान का जाना अपता है अब इमरान के कंदे में बंदूक रखके पाकिस्तान आर्मी ऐसे डिसीजन लेगी जिससे की अमाल लीजी आप देख सकते हो अभी कुछ दिन पहले खवार आई थी कि 100 साल तक भारस से हम जंग ना करेंगे मतलब पाकिस्तान आर्मी इस तरीके के फैसले इमरान खान के कंदे पर बंदूक लखके करेगी जिससे की पूरा का पूरा जो मतलब नुकसान हो वो इमरान खान को और इमरान खान के फ्यूचर को और इमरान खान पर एक कलंक लग जाए कि इस तरीके के फैसले इमरान खान के दौर पर हुए है मेरे साब से तो मेरा analysis यह है गाइस आपको बता दूँ कि 100 साल तक पाकिस्तान के आर्मी ने अगर जंग ना करने का फैसला लिया है तो यह बहुत सहरणी है और इसके मतलब इसकी प्रशन्शा होनी चाहिए कि यह कदम बहुत बड़ा है लेकिन आप पाकिस्तान पर बिल्कुल भी बिस्वास नहीं कर सकते होगी यह पाकिस्तान आर्मी तो जंग लड़ती नहीं है आपने दिखा कि यह तो आप सीधा इनका जो है मुझाहिद जो टेरेस्ट भेजते बंबर या अटेक करने वाले उनको ट्रेनिंग दे दे कर यह घुसेड़ते हैं और आपको भी पता है किस तरीके से वो हमला करते हैं यह सामने से जंग तो लड़ते नहीं है तो यह भी कसम खाएं कि सौ साल तक हम कसमीर में भी यह जो मुझाहिद दीन या जो भी इनको बोलते हैं मैं एक्चुल मैं करकवर्ड बोल नहीं पा रहा हूँ जो भी बोलते हैं आतंकवादी इनको यह भेजे ना बंद करें तो वो एक्चुली में होगी पाकिस्तान की तो जंग वो वाली है आपको भी पता है कि चुहे की तरह मतलब घुसे उससे कही ना कहीं से आपको भी पता है कि जम्मुकस्मिर की जो फैंसे वह ऐसी है यह कोई मैदानी लागा है नहीं वहाँ में कही न कहीं से जोगार बनी जाता है तो उस तरीके से यह घुसते और फिर यह तरीके के कांड करते हैं तो गाइस जो सौ साल तक जंगना करने का फैसल है अगर पूरी तरह से दोनों तरफ से मतलब जो यातंगबादी भेशते और प पाकिस्तान पर आप बिल्कुल भी विस्वास नहीं कर सकते हो वह सौ साल तक की जंग की बात करेंगे और दूसरे दिन करा देंगे ब्लास्ट कार्गिल आपको याद होगा शीया चिन आपको याद होगा इसी तरीके की यह कांड करते रहें गाइस अब रहीवाद पाकिस्त इसस्या आप्म थेलिए आप आप बूसरे शखक कारी होगा पाकिस्ताद कार्ग टूसरे श delsग पिसरे खपाटिक्जर को याद मगारे विस्वास नहीं है था दाद